हेलो, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, कैसे हैं आप सभी? I hope all of you are fine, right? आज हम करने वाले हैं recruitment part 3। इसमें हम पढ़ेंगे कि इंटरनल और external sources के क्या बेनिफिट्स हैं, क्या उसके नुकसान हैं और वो कब suitable रहता है। मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको internal and external sources of recruitment detail में बताया था और I hope आपने वो वीडियो देखी है। अगर नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो पसंद आए तो आपको पता है ना क्या करना है। यस, बिल्कुल सही। तो देर किस बात की, जल्दी से कीजिए ना चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर। ये रहा आपके सामने आज का टॉपिक, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। internal sources of recruitment के क्या फ़ायदे हैं, merits, एडवांटेजेस, इंपॉर्टेंस, एक ही मतलब होता है, ठीक है। इंक्रीज इन मोटिवेशन, जब आप अपने ही एम्प्लॉयज़ को यूज़ करके कोई हायर पोजीशन को फिल कर लेते हैं तो आपके एम्प्लॉयज़ के अंदर मोटिवेशन आता है और वो और ज़्यादा मेहनत से काम करते हैं। Next, easy training and induction. जो एम्प्लॉयज़ आपके साथ ऑलरेडी काम कर रहे हैं वो आपकी कंपनी के स्ट्रक्चर को बहुत अच्छे से समझते हैं, इसीलिए उन्हें इंडक्शन ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं होती और साथ ही साथ उन्हें कंपनी की सारी वर्किंग रूल्स रेगुलेशंस भी पता होते हैं, इसीलिए उन्हें नए सिरे से सारी चीज़ें नहीं सिखाने की ज़रूरत नहीं होती, तो ट्रेनिंग की कम रिक्वायरमेंट रहती है। Adjustment of surplus staff, surplus होता है एक्स्ट्रा, तो जब आपके पास एक्स्ट्रा स्टाफ होने लग जाता है तो उनको जॉब से निकालने के बजाय आप उन्हें किसी और जगह पर शिफ्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपके एम्प्लॉयज़ भी खुश रहेंगे और आपकी वैकेंसी भी पूरी हो जाएगी। Next, serve as morale booster, मतलब आपके एम्प्लॉयज़ का जो मोरल है, कॉन्फिडेंस है, मोटिवेशन लेवल है, वो बढ़ जाता है, क्योंकि उनको पता है कि हमारे काम की अहमियत की जा रही है, हमारे काम को रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है, इसीलिए हमें प्रमोशन या, अ, और कोई बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट, इकोनॉमिकल सोर्स, यस, ये बहुत सस्ता तरीका है क्योंकि इसमें आपका टाइम भी बचता है और ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं आती, ज़्यादा क्या इवन आती ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है इसके demerits, क्या नुकसान है अगर आप सिर्फ इंटरनल सोर्स करते हैं। Stop entry of young blood, obviously आप सभी जो पढ़ रहे हैं, आप सभी जब जॉब में जाएँगे, आप यंग ब्लड हैं, फ्रेशर्स हैं, आपको भी एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन एक्सपीरियंस तो तभी आएगा ना जब आपको काम दिया जाएगा। लेकिन अगर कंपनीज इंटरनली ही जॉब्स फिल करती रहेंगी तो आप लोगों को जॉब कैसे मिलेगी? इसीलिए इसका सबसे बड़ा नुकसान है कि ये यंग ब्लड को आने से रोकता है। नेक्स्ट, एम्प्लॉयज़ बिकम लथार्जिक, यानी कामचोर। एम्प्लॉयज़ को पता है मैं काम करूं ना करूं, मुझे तो या तो प्रमोशन मिल ही जाएगी या कहीं और शिफ्ट कर देंगे, मुझे जॉब से तो निकालेंगे नहीं। ऐसी कंडीशन में वो कामचोरी करते हैं।
Next, not available in new company. Obviously suppose आपकी कंपनी अभी एस्टैब्लिश हुई है, आप अभी काम शुरू ही कर रहे हैं, तो आपके पास एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ कहाँ से आएंगे? आपके लिए तो सारे ही एम्प्लॉयज़ नए होंगे ना। Then frequent transfers hit productivity negatively, यानी अगर आप ज़्यादा बार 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 ट्रांसफर्स करेंगे अपने एम्प्लॉयज़ की तो उनके प्रोडक्शन पर फ़र्क पड़ेगा। कैसे? सपोज करते हैं एक जगह से उठाकर आपने मिस्टर ए को दूसरे डिपार्टमेंट में डाल दिया, अब वो उस डिपार्टमेंट के काम को सीख रहा है और उसका करने में एक्सपर्ट हो गया है। अब आप उसको कह रहे हो कि नहीं भैया यहाँ से तुम सी डिपार्टमेंट में चले जाओ, अब आपने उसको कहीं और भेज दिया, वो वहाँ जाके फिर से काम सीखेगा और फिर जब वो काम करने लगेगा आप फिर से उसको ट्रांसफ़र करोगे, तो इससे जो प्रोडक्शन है उस पर इफेक्ट पड़ता है, काम की स्पीड कम हो जाती है। अब बात करते हैं कि इंटरनल सोर्स को कब यूज़ करना चाहिए। ऐसा तो नहीं है कि इसके demerits हैं तो इसको यूज़ ही मत करो, बहुत जगह पर ये बिल्कुल सही रहता है। जैसे कि फॉर एग्जिस्टिंग कंपनी, अगर आपकी कंपनी एग्जिस्टिंग है, मतलब ऑलरेडी है और उसमें बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं, तो आप उन्हीं को प्रमोट कीजिए ना, आप बाहर से किसी को क्यों बुलाएंगे, है ना। तो ये तब सूटेबल रहता है। सेकंड, लैक ऑफ बजट। भाई आपके पास ज़्यादा बजट ही नहीं है कि आप हैवी एडवर्टीजमेंट्स करें, recruitment के टेस्ट सिलेक्शन के प्रोसेस पर खर्चा करें, तो आप इंटरनल ही recruitment कर लेते हो। Then capable या टैलेंटेड स्टाफ, अगर आपके पास ऑलरेडी टैलेंटेड और कैपेबल स्टाफ है तो आप उन्हीं का यूज़ कीजिए, ठीक है, रादर देन कि आप बाहर से किसी को बुलाएं। अब हम बात करते हैं कि external sources ke merits, एडवांटेजेस या इंपॉर्टेंस क्या हैं। फर्स्ट, क्वालिफाइड पर्सनल। यस, आजकल टेक्नोलॉजी बहुत जल्दी जल्दी बदल रही है और हम जो चीज़ सीख रहे हैं, जैसे कि जैसे जैसे आप जॉब में रहते हैं आप पुराने होते जाते हैं और आप न्यू टेक्नोलॉजी के साथ अपडेट नहीं हो, लेकिन जो यंग ब्लड आ रहा है वो टेक्नोलॉजी और स्किल्ड है, टैलेंटेड है, तो ऐसे लोगों को हम अपनी कंपनी में रखना चाहते हैं, इसीलिए हम एक्सटर्नल सोर्स करते हैं। Next, fresh talent. Yes, fresh talent मिलता है हमें, क्योंकि फ्रेश टैलेंट जो है वो पूरा एनर्जेटिक होता है, ठीक है, वो उसमें थकावट नहीं होती, उसमें जोश होता है काम करने के लिए, और क्योंकि उसको अभी काम करना है, एक्सपीरियंस गेन करना है, उसको मार्केट में अपना नाम बनाना है, इसलिए वो बहुत अच्छे से काम करेगा, दिल लगा के काम करेगा, एंड उनको सैलरी भी कम दी जा सकती है, तो ये भी कंपनी के लिए बेनिफिशियल होता है। बहुत सी कंपनीज या स्कूल्स कॉलेजेस मैंने ऐसे देखे हैं जो ज़्यादातर फ्रेश पर्सन को ही जॉब पे रखना पसंद करते हैं, क्योंकि एनर्जेटिक पर्सन मिलता है और साथ ही साथ सैलरी कम देनी पड़ती है।
जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होगा वो उतना ज़्यादा नखरे भी दिखाएगा और सैलरी भी मांगेगा, है ना। चलिए नेक्स्ट आता है कॉम्पिटिटिव स्पिरिट इंक्रीजेस। कंपटीशन की भावना बढ़ जाती है, क्योंकि अब इन लोगों को मालूम है कि जो पोस्ट खाली हुई है उसके लिए बाहर से भी किसी को बुलाया जा सकता है, तो मुझे अपना काम इम्प्रूव करना होगा ताकि मैं उस पोस्ट तक बैठ सकूं, ठीक है। तो यहाँ कंपटीशन बढ़ जाता है। वाइडर चॉइस, यानी हमें अलग अलग तरह के लोगों से मिलने का मौका मिलता है और हमें अलग अलग जगह से अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स मिलते हैं, हमारे पास ऑप्शंस ज़्यादा होते हैं। लेस चांस ऑफ बायसनेस, भेदभाव के चांसेस नहीं होते या बिल्कुल ही कम होते हैं। यहाँ पर क्या है, अगर आप इंटरनली प्रमोशंस करते जा रहे हो तो जो मालिक का फेवरेट होगा वो उसे ही प्रमोट कर देगा, चाहे वो उसके लायक है या नहीं। लेकिन अगर आप एक्सटर्नल सोर्स लेकर आ रहे हो तो आप तो उसके लिए अनजान हो और वो आपके लिए अनजान है, तो आप बायसनेस कैसे कर सकते हैं? नहीं हो सकती, है ना। सिर्फ हाँ, अगर वो सिफारिशी है तो हो सकता है, अदरवाइज नहीं। Now the demerits, limitations, क्या नुकसान है अगर आप सिर्फ एक्सटर्नल सोर्स कर रहे हो तो? फर्स्ट, कॉस्टली मेथड, आपको एडवर्टीजमेंट्स करनी पड़ेंगी, टेस्ट कंडक्ट करने पड़ेंगे, कैंडिडेट्स के साथ मिलना पड़ेगा, जिसमें आपका टाइम भी वेस्ट होता है और आपका पैसा भी लगता है, ठीक है। Second, dissatisfaction among existing staff, जो स्टाफ ऑलरेडी आपके साथ काम कर रहा है वो नाखुश हो जाते हैं, वो सोचते हैं कि भाई हम भी तो टैलेंटेड थे, हम उस पोस्ट के लायक थे, फिर बाहर से किसी को क्यों बुलाया गया, ठीक है। Third, longer transition period. What is this transition period? Transition होता है कि जब एक एम्प्लॉय जॉब छोड़ के जाता है, उसकी जगह कोई दूसरा जब तक अपॉइंट नहीं हो जाता तो बीच का जो गैप है वो कई बार ज़्यादा ही लंबा हो जाता है। हमें एक अच्छा कैंडिडेट अगर टाइम पर नहीं मिला तो वो पीरियड बढ़ता जाता है। अब कंपनी क्या करती है, जो एम्प्लॉयज़ उनके साथ ऑलरेडी काम कर रहे हैं उन्हीं में से ही किसी को टेम्परेरी बेसिस पर कह देता है कि जब तक नया एम्प्लॉय नहीं आता आप इस काम को हैंडल कर लो। लेकिन वो इंसान सोचता है कि भाई ये काम तो किसी और का था और अब ये किसी और का होगा, मैं क्यों इसमें फालतू का बर्डन क्रिएट करूँ अपने ऊपर, मैं क्यों इसका काम करूँ। तो वो काम ना बहुत स्लो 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 करता है, ठीक है, जिसकी वजह से कंपनी को नुकसान होता है। Next, affects employee moral. Employees का मॉरल कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है अगर आप सिर्फ एक्सटर्नल करेंगे, क्योंकि जो लोग आपके साथ ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनके मन में ना हीन भावना आ जाती है कि हमें लगता है ये कंपनी काबिल नहीं समझती, इसीलिए हर बार ये बाहर से ही पर्सन को बुला लेती है। ऐसी कंडीशन में कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा और वो दूसरी कंपनीज में जाने की कोशिश करेंगे, प्रमोशंस के लिए आपके पास नहीं रहेंगे, ठीक है। वो सोचेंगे नहीं, जंप करना पड़ेगा हमें कहीं और अगर हमें ग्रोथ करनी है।
बट बहुत से ऐसे केसेस हैं जहां पर एक्सटर्नल सोर्स करना सूटेबल रहता है। कौन से वो केसेस हैं, आइए देखते हैं। When company is new, yes, अगर आपकी कंपनी ही नई है तो आपके पास तो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ है ही नहीं, तो इंटरनल सोर्स तो होगा ही नहीं, एक्सटर्नली करना पड़ेगा। Then when more skill, talent या नॉलेज इज रिक्वायर्ड, जब आपके एग्जिस्टिंग स्टाफ के पास उतना नॉलेज या टैलेंट नहीं है जितना आपको चाहिए, तो ऑब्वियसली आपको बाहर से पर्सन हायर करना ही पड़ेगा। When size of organisation is increasing, अगर कंपनी का साइज बढ़ रहा है, उसके डिपार्टमेंट्स इंक्रीज हो रहे हैं, ब्रांचेज इंक्रीज हो रहे हैं, तो वो उतने ही स्टाफ के साथ काम को हैंडल नहीं कर सकता, वरना उसका स्टाफ बर्डन से थक जाएगा, ओवर बर्डन हो जाएगा, है ना, तो उसे और ज़्यादा स्टाफ की ज़रूरत होगी। और ऐसी कंडीशन में वो सारी चीज़ें इंटरनली तो नहीं हैंडल कर सकता, सारी वैकेंसीज इंटरनली तो फिल नहीं हो सकती, तो उन्हें एक्सटर्नली फिल करना पड़ता है। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा वीडियो आपको कैसी लगी। Bye bye, have a good day.